हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel tech with IQ में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयुष्मान भारत कार्ड के एक नए पोर्टल setu pmjay के बारे में। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के इस पोर्टल के बारे में आप सभी लोगों को पता होगा, इस पोर्टल को कंप्लीट अपडेट कर दिया है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी लोगों ने यहाँ पे पहले अपने आधार नंबर ओटीपी के माध्यम से लॉगिन किया था, उन सभी के अकाउंट को यहाँ से डीएक्टिवेट कर दिए हैं, उन सभी के अकाउंट को यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। क्योंकि दोस्तों इस पोर्टल में जिन भी लोगों का आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं था, वो लोग यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पा रहे थे, तो इसी रीजन से इस पोर्टल को कंप्लीट अपडेट कर दिया है। अब जिन लोगों का आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं भी है तो वो लोग भी अब यहाँ से अपना एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो वीडियो में बिना किसी देरी के आगे बढ़ेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले आपको रजिस्टर साइनिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ऑपरेटर का एंड सेल्फ यूजर का। यदि आप सिर्फ अपना आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं एंड अपने फैमिली मेम्बर का नेम आयुष्मान भारत लिस्ट में ऐड कराना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेल्फ यूजर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। यदि आप अपने अलावा औरों का भी आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं, उनका नेम भी आयुष्मान भारत का लिस्ट में ऐड कराना चाहते हैं, तो आप यहाँ से एक ऑपरेटर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, जिसके लिए आपको साइड में इंपॉर्टेंट नोट्स में सेकंड नंबर में एक ऑप्शन दिया जाता है, if not yet register please click here का, आप एक बार इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने रजिस्टर यूजर का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको इस फॉर्म को कंप्लीट फिलअप करना होता है, इसमें आप सबसे पहले स्टेट का सिलेक्शन कीजिएगा। सबसे पहले आपको जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उसका सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन आप यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर इंटर करना होता है, एक ईमेल आईडी आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद में आपको नेम एंटर करना है, जेंडर का सिलेक्शन आप करेंगे, उसके बाद डीओबी का सिलेक्शन आप कैलेंडर के माध्यम से कर लेंगे। इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे user has been successfully created का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। अभी आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा, जिसके लिए आपको ऊपर पे लॉगिन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप एक बार इस पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर इंटर करना है, साइनिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आपको कंप्लीट ओटीपी यहाँ पे फिलअप कर लेना है। इसके बाद साइनिंग वाले ऑप्शन पे आप एक बार क्लिक कीजिएगा। इसके बाद में आप सभी के सामने एक न्यू पेज ओपन होके आ जाएगा, जहाँ पे आपकी सारी डिटेल ऑटोमेटिक आ जाती हैं। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है कंप्लीट your e KYC का, जिसके लिए आपको यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर इंटर करना होगा। एंड ई के वाई सी कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यदि आपके आधार कार्ड के साथ में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप ओटीपी वाला माध्यम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपके पास फिंगर डिवाइस है तो फिंगर वाला ऑप्शन आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे एंड आइरिस के माध्यम से आप अपनी ई के वाई सी कंप्लीट कर सकते हैं। यदि आपके पास इनमें से कोई डिवाइस नहीं है और आपके आधार कार्ड के साथ में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ पे फेस के माध्यम से भी अपनी ई के वाई सी कंप्लीट करा सकते हैं। हमने यहाँ पे आधार कार्ड नंबर इंटर कर लिया है, हमारे आधार कार्ड के साथ में मोबाइल नंबर लिंक है तो हमने यहाँ पे ओ टी पी जनरेट कर लिया है एंड ओ टी का फिलअप करके आपको यहाँ पे वेरीफाई का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप सभी की सारी डिटेल आधार कार्ड नंबर की मदद से ले ली जाएगी एंड आपका कंप्लीट प्रोफाइल यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। आपको यहाँ पर एक कैप्चे का फिलअप करना होता है। आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ई के वाई सी सक्सेसफुली कंप्लीटेड। आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है एंड आपको यहाँ पे एक कैप्चा दिया जाता है। आप यहाँ पे कैप्चा फिलअप करेंगे एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे user e K Y C has been successfully updated आ चुका है। इसके बाद फिर से आपको लॉगिन पेज पे आ जाना है एंड अपना मोबाइल नंबर जो आपने रजिस्टर करते टाइम दिया था इंटर करेंगे। साइनिंग वाले ऑप्शन पे आप एक बार क्लिक कीजिएगा। इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पे अगेन एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आपको कंप्लीट ओटीपी यहाँ पे फिलअप करना है एंड साइनिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। हम आपको यहाँ पे बिना स्किप किए कंप्लीट लाइव प्रोसेस दिखाने वाले हैं, तो वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहना और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जैसे आप साइनिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका कंप्लीट डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अभी आप setu pmjay में लॉगिन हो चुके हैं। आप यहीं से लोगों का आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं एंड उनका नाम आयुष्मान भारत कार्ड लिस्ट में ऐड करा सकते हैं। यदि आपको किसी पर्सन का आयुष्मान भारत कार्ड बनाना है तो आप PMJAY में एक बार क्लिक कीजिएगा। विलेज टाउन की मदद से फाइंड कर सकते हैं या फिर राशन कार्ड की मदद से फाइंड कर सकते हैं। हम यहाँ पे विलेज टाउन का सिलेक्शन कर लेते हैं। इसके बाद में आपको चुनना है आप अर्बन एरिया से हैं या रूरल एरिया से। इसके बाद में आपको अपने स्टेट का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे, ब्लॉक का सिलेक्शन आपको कर लेना है एंड लास्ट में आपको आपके विलेज का सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद में आपके विलेज में जितने भी लोगों का नेम आयुष्मान भारत का लिस्ट में ऐड होगा उनकी कंप्लीट लिस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। आपको जिस भी पर्सन का आयुष्मान भारत कार्ड बनाना है आप उस पर्सन का नेम यहाँ से सर्च करके भी फाइंड कर सकते हैं एंड जिस भी पर्सन का आयुष्मान कार्ड बनाना है उसके सामने आपको व्यू का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप एक बार इस पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद में उस पर्सन की कंप्लीट डिटेल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, Aadhaar card number and ration card number. आप इन दो तरीकों से पर्सन का आयुष्मान भारत कार्ड बना सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर इंटर करना है। गेट डेटा वाले ऑप्शन पे आप एक बार क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको पर्सन की बेसिक डिटेल इंटर करनी होगी। उसके बाद ई के वाई सी आपको यहाँ पे करनी होगी, जिसके लिए आप ओ टी पी का माध्यम ले सकते हैं। एंड उसके बाद में रिव्यू का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद में आप इसी पर्सन का आयुष्मान कार्ड तुरंत यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको किसी पर्सन का नेम आयुष्मान भारत कार्ड लिस्ट में ऐड कराना है, ऐड न्यू मेंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। स्टेट का सिलेक्शन आप यहाँ से कर लीजिएगा। इसके बाद में स्कीम में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, राशन कार्ड। इसके अलावा दोस्तों यदि आप मुख्यमंत्री जन आरोग्य अभियान में आपका नेम ऐड है तो आप यहाँ से सिलेक्शन कीजिएगा। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है डिस्ट्रिक्ट का।
आप अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ से फाइंड कर लेंगे। इसके बाद में जो अगला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है आधार का, आप यहाँ पे एक बार क्लिक कीजिएगा, आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, आधार एंड राशन कार्ड। आपका यदि राशन कार्ड में नेम ऐड है तो आप राशन कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप आधार कार्ड की मदद से भी अपना नेम ऐड करा सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर इंटर करना है एंड इसके बाद गेट डिटेल वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका नाम आयुष्मान भारत का लिस्ट में ऐड हो जाएगा एंड इसी पोर्टल की मदद से आप अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लें। आपको हमारे चैनल पे इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहती हैं।